मंचपर पस्थित उत्तरप्रदेश सरकार में मंत्री मंडल के मेरे बरिष्ट सेयोगी MSME विभाग के मंत्री से राकेश सचान जी प्रदेश के मुख्य सचिव शे दुर्का संकर मिस्त्र जी अवस्थापना या मद्दगीक विकास क्या युक्त सी मनोज कुमार सिंग जी अपर मुख्य सचिव MSME अमित मोहन परसाद जी महा प्रबंदर और समन्वेप SNPC सी समीर रंजन पंडा जी आज की इस कारेक्रम में पस्तित MSME विभाग की सभी अधिकारी कन सभी बैंकों की प्रमुक कन और प्रदेश भर से आई वे हमारे सभी MSME की उद्यमी कन पवपस्तित बैनोर बाईयों आज यहां पर एक बार फिर से इस बित्तिय वर्ष के समापन के पूर्व ही MSME विभाग के मात्यम से जो लोन मेला वित्रण के करेक्रम प्रदेश के अंदर हुए हैं यह रासी गत वर्ष की तुलना में जुगना होने और बिकत साथ वर्ष के दोरान अगर हम देखेंगे तो यहां लगभग दस गुना बढ़ने की और आगरसर हुआ है यहां जो प्रगती है उत्तरप्रदेश कि आर्धिक उन्यन को तो प्रदर्शित करता ही है बलकि तरप्रदेश के युवाओं के लिए रोजगार के धेर सारी अवसर भी उपलब्द हो रहे हैं मैं इसके लिए विभाग को बैंकर्स को फिर्दे से धन्यवाद देते हुए सभी उद्यम्यों की प्रती फिर्दे से बधाई और सुब कामने देता हूँ बहुत सारे कारेक्रम आज एक साथ हो रहे हैं अभी आपने देखा होगा हम लोगों ने विश्व करमा स्रम सम्मान और वन दिस्टिक वन प्रॉडक्ट की योजना की अंतरगत यहां पर टूल किट वित्रण की है इससे पहले निजी छेत्र में भी और द्योगिक पार्क विक्सित हो उन्नाओं में ग्यारवां यानि प्रदेश में ग्यारवां है और उन्नाओं का पहला प्लेश पार्क का भी इंसेंटिव गित्रण का एक कारिक्रम यहां पर संबन्व हुआ है MSME एक ऐसा विभाग है जिसने पिछले साथ वर्स में प्रदेश के सोक्सम्लगों और पद्यम उद्यम छेत्र से जुड़ेवे उद्यम्यों के लिए एक नई आसा की किरण बनकर क्यों भरा है यह प्रदेश के अंदर युवाओं के लिए नए रोजगार और नौकरी की संभावना वाला छेत्र परना बनकर के उपरा है और यह छेत्र अपने अभिनों प्रियोग और नवाचार के कारण प्रदान मंत्री मोदी जी के आत्म निर्वर भारत के लक्षे को प्राप्त करने की दसा में तेजी के साथ आगे बढ़ा है और विश्वकरमा स्रम सम् मान की यौशना 2019 में प्राप्त की थी यह जनवरी 2018 और जनवरी 2019 में दो मेच्टवण यौशनाई हमने प्राप्त की और अधर प्रदेश देश का पहला राज्य होगा जिसने MSNA के प्राइविट इंडिस्टिरियल पार्क हम लोग स्तापित कर सकें दस एकड़ से लेकर के पचास एकड़ के उस शिक्टरफल में और इस कारेक्टरम को हम लोगों इस स्टेजी के साथ आगे वड़ाया देखते ही देखते दस जनपर इस योजना के साथ जुड़ चुके हैं यह नए भारत का निया उत्तरफदेश है और हम इसलिए बारबार कहते थे उत्तरफदेश के बारे में जो धाना थी उस धाना को धेरे धेरे करके समाप्प किया गया कि उत्तरफदेश कुछ नहीं कर सकता है जो लोगे मानते थे हमारे छंपा पर प्रस्म खड़े के जाते आज उन सब को दूर करते हैं उत्तर प्रदेश ने अपनी सामर्थे से सब का उत्तर दे दिया है अब हमें किसी के सामने जवाद देने के आउसकता नहीं पड़ती सफाई देने के आउसकता नहीं पड़ती है हमारा कारे हमारा जवाद दे दे रहा है उसका उत्तर दे दे रहा है जो भूत्पूर कारे प्रारम हुए हैं हर एक सेक्टर में और इस अलग-लग सेक्टर के रिज़र्ट इस बात को दिखा दे हैं कि उत्तर वर्देश तो अनलिम्टेट पोटेंसियल का स्टेड था और इसलिए यूपी कह राता था तो इस लोगों ने इस अनलिम्टेट पोटेंसियल को बिमारू राच्चे की रूप में बदलने का काम किया और जब डवल इंजन की सरकार आई तो प्रदान मंत्री मोदी जी के नित्रुत्तों में उनकी मार्ग दरसन में इस unlimited potential को हम लोगों ने राष्टर निर्मान के अभियान के साथ जोड़ करके युवाओं के लिए उद्यमियों के लिए development के साथ उसको जोड़ने का जो कारे प्रारम किया आज उसका प्रेणाम हमारे सामने देखने को मिलता है अतर देश का इसा राज्जे है जिसने अपने MSME यूनिट को पांच लाख रुपेग तक की सुरक्सा पीमा का कबर भी दिया है और मुझे प्रसंदता है कि 40 लाख MSME यूनिट अब तक रेइस्टर हो गई है पुल मिला करके 96 लाख MSME यूनिट में से 40 लाख रेइस्टेशन होना इसको एक स्पेसल अभियान के तहट हर जन्पत में जिलाओ जोग केंड़ता और सक्री रूप से आगे वढ़ा देनी क्या हो सकता है जिससे हम सभी को रेइस्टर करा सकें और फिर उनको जोड़ करके उनकी ग्रेडिंग करने की प्रक्रिया के साथ जोड़ सकें और अपने युगाओं को अधिक से दिक रोजगार के साथ उसके साथ जोड़ सकें इस दिसामें हमारा प्रियास होना चाहिए MSME अगर आपके पास MSME का बेस है लेंड बेंक है सुरक्षा का बेहतर माओल है तो दुनिया के बड़े से बड़े निवेश को नीचे आमन्द जमीनी धरातल पर आमन्दित करने से आपको कोई रोक नहीं सकता कोई पातप रोक नहीं सकती है और प्रदेश को प्राप्त हुआ अभी हाली में 40 लाग करोड रुपे के निवेश के प्रस्ताव इस बात के उधारण प्रस्तुत करते हैं जिसमेंसे साड़े तस लाग करोड रुपे का निवेश का प्रस्ताव तो अभी ग्राउंड प्रेकिंग के मात्यम से प्रधान मंत्री जी ने अभी स्लान्यास किया है यानि यह चीजें दिखाती है जिस्तर प्रदेश में कोई आना नहीं चाहता था आज उत्तर प्रदेश निवेश का बेत्रीन गंतब बन करके देश के सामने उधान प्रस्तुत कर रहा है और इसके पीछे भी MSME का बेस अमारी मेंती पूनिका का निल्वन करता है वो ठीक वात है सरकार है सुरक्ता का माहोल देना अमारा दैट तो था लेंड बैंक बनाना बालसी बनाना भी मारा दैट तो था लेकिन MSME सेक्टर में जो कारे हुआ है उसका पेढ़ाम है कि लोगों को बहुत मेनत नहीं करने पड़ी कि सब कुछ यहीं पे उपलब्द हो जाएगा और वह आज इस सेक्टर ने करके दिखाया है पेंकर्स ने भी वो उदारता दिखाई है चाईवार डिस्टिक लेवल बैंकर्स कमीटी ने इस्टेट लेवल बैंकर्स कमीटी ने पेढ़ाने उसका आज देश के अंदर उद्योग को सवाधिक लोन देने वाला राज्य कोई है तो तर्क देश है हम लोग अच्छा टाम कर रहे हैं अच्छी दिसा में आगे वड़ चुके हैं और मैं इसलिए कहता हूं कि जिस स्पीड से यूपी चला है इस स्पीड को थोड़ा और हम फुसब कर लें तो तर्क देश को आने वाले पांच वर्स में वन टिलेंड डॉलर की कौनोमी बनने स हमने उन चेत्रों में जो हमारे पास टाकत थी उन चेत्रों में अगर हम कारे करना पराण हम करेंगे और बैंकर्स निस्तिफा में क्योंकि स्वीड बढ़ी यूपी का हमारा जो सुद्य वेस्व था तहां 24 पीस थी था आज 56 से आगे बढ़ता तावन पीस इसके साथ जादे 57 ती तक इस विर्थी वर्स तक 57 तक पहुंचेगा और अगले विर्थी वर्स में सी स्पीड को आगे बढ़ाते हैं हमें इस सेडिय वेस्व को 65% तक लेक यूपी में संभावना यूपी इस लग्षे को इस तार्जट को अचीव करेगा है क्योंकि हमें कि उत्तरब्रदेश के 25 करोड़ लोगों के इतों के लिए कारे करना है प्रदान मंत्री जी की मंसा के रूप उत्तरब्रदेश को भारत के ग्रोथ इंजन के रूप में स्था उत्तरब्रदेश करना पड़ेगा उत्तरब्रदेश ने इसलिए सेम यूवा के नाम पर अपनी एक नई योजना प्रारम की है MSME यूनिट लगाने वाला यूवा पांस लाक रुपे की पक्ता लोन ब्याज मुक्त रिण की रूप में हम उन्हें उपलप्त करवाने का कारे करेंगे और उसका एक मेकानिजम प्रदेश तरकार के दोरा तैयार करके लौबू किया जा रहा है हम इस संख्या को बढ़ाएंगे पहले संट में पांच लाक फिर वह चुकता हो जाएगा साड़े साथ लाक करेंगे फिर वह चुकता हो जाएगा उसको दस लाक तक पहुंचाएंगे जिससे प्रदेश में सेक्टर की अनंत संभावनाओं को आगे बढ़ा करके देश के मनिफेक्चरिंग के सबसे बड़े हब की रूप में मुत्तर प्रदेश को स्थापिक कर सके प्राइबिक इंडिस्ट्रियल पार्क इसका उधारन है पहले निवेश होता था कहां NCR में हर एक देखती आता था नुएडा ग्रेटर नुएडा राजियाबाद बहुत हो गया मेर अठापुर उससे पहार को याना नहीं चाहता था आज उन्नाव में निवेश करने के लि ग्रामेंड छेतर में और अभी हमारा जो ब्राट बेकिंग हुआ है सभी 75 जनपदों में कुछ न कुछ निवेश जरूर हुआ 75 के 75 जनपदों में ये चीज़ें दिखाती हैं कि मारे पास सम्भावनाएं थी उन सम्भावनाओं को जमिनी धरातल पर उतारने के लिए जो प्रयास होने चाहिए थी उसका वहाओ था आज वह सही पिसामें आगे वड़ा है हम लोगों ने इस पिसामें कारे प्रारम किया ह और ये कारे इस बात को देखते हैं दिखाते हैं उसका एक लग उच्चित्रा हमारे सामने देखने को निलाता जब इंटरनेशनल ट्रेड सो हम लोगों ने ग्रेटर नुड़ा में उजित किया इस वर्स भी होगा फिर सितंबर दोहजार चौबीस में भी एक इंटरनेशनल त्रेड सो पयोजन फिर से हम लोग घ्र्टर अन्राजित करने जा रहे हैं अभी आप सभी दयारी करें प्रदेश की इस्ते ही जितने और फी यॉनिट्स हैं जितने इमएस वींट हैं वे सभी वहां पे फिर से अपने अपने उत्पार 양 other पेश्पछले बताये ब्ताहिये के सामने उतरप्रदेश च्राइउ इस शेटर में आगे बढ़ होगा है कि उतरप्रदेश के अंदर मौशुत है हम लिखाने आगे बढ़ें सीम partnership की scheme को भी हमें लागू करने की त्यारी करने चाहिए कि यह युवाहों और उसके इस कॉलेज के दोराने उसके instruction के दोराँ जब इद्धन कर रहा है जो ठोडिग्री ले रहा दिप्लोमा कर रहा है उस दोरान उसके relationship के साथ जोड़ने और आपके पास सस्ता में पावर उपलब्द कराने के साथ साथ प्रधान मंत्री मोदी जी की मंसा के अंडोब NEP के लग्से को प्राप्त करने में भी बड़ी भूमिका का निर्वान करेगा हमें देश के विकास के वारे में सोचना है और इस लिशा में कारे करनी के लिशा में जो पारे कारे प्रारम हुए है ओडियोमी के सेक्टर में विश्वकर्मा स्रम सम्मान के छेत्र में अगर हमने अपने हस्त सिल्प को अपनी कला को अपने कारीकरों को उनके हूनर को थोड़ा भी प्रोथसाहित किया तो ये सब कुछ करने की सामर्थे रखते हैं सब कुछ करने की सामर्थे रखते हैं और ये आज हम सब को देखने को मिलना है मैं आज की सौसर पर प्रदेश के चिन धाई लाग उद्यमियों को ये लगभग 31,000 करोड उपे के लोन बित्रित हो रहे हैं इन सब को में बढ़ाई देता हूँ वे समय सीमा के अंदर अपने कारे को आगे वढ़ा दे और अपने कारिक्रम को आगे वढ़ाने के साथ ही प्रदेश सरकार से कहीं भी कोई समस्या हो जलाओ जोग केंदर के साथ संबाद बनाए दिस्टिक अपने स्टेशन के साथ संबाद बनाए कोई समस्या होते तो बिभाग के साथ और मुख्यमंत्री कारयले के साथ संबाद बना करके इन समस्याओं का समाधान करने की तिसा में उनको आगे वड़ना चाहिए सरकार उनको पूरा सपोर्ट करेगे पर देश ने परिश आगे नाव में अबने लिए चाहिए है कि राव मुझे प्रसंद्ता है कि जाने के पहले हम लोग में ह생ार में इडक पार्ख का कंल करने के शाथ प्रदेश के अंदर विस्वकर्मा स्रम सम्मान और ओडियोपी योजना के अंतर का टूलकिट वित्रन उनका प्रसिक्षन होने के साथ ही उन्हें टूलकिट वित्रन का भी कारिक्रमाज यहां पर संपन हुआ है फिर से हुआ है इस प्रक्रियाकों में और तेजी के साथ नई टिक्नलोची के साथ नए तरीके से आगे वढ़ा करके उनकी ग्रेडिंग की प्रक्रिया को भी आगे वढ़ाने के आओ सकता है मार्केट की दिमान क्या है किस प्रकार की क्योंकि अब तो मैं देखता हूं कोई परव और तेवार आता है या कोई किसी के आँ जा रहा है कारीकर हमारा हस्त सिल्फ और हमारे घर में बनावा उत्पाद मार्केट में छारा है हमें इसको प्रोचाइब करना होगा पेरित करना होगा उसके लिए प्रेट फॉर्म देना होगा और परव और त्यवार का इससे अच्छा अनद और क्या हो सकता है कि हमारे लोगों के द्व कि यहां के मार्किट में देखने को मुंता है और उसमें बात तो अच्छा होता ही है कि अब उनको लगता है कि बहुत से उनका उज्जवल है उनकी विरासत को संग्रक्सित करने का जो तारे इन योजनाओं ने किया उसको बहुत से उज्जवल है और मैं इस होसर पर चाहूंगा कि विभाग अभी से तयार करें जो हमने कॉमन फैसलिटेशन सेंटर अलग अलग जगे जन्पदों में मस्ताफित कर रहे हैं ग्रेदिंग तैय करें मार्केट की मैपिंग भी करें किस प्रकार की डिमांड है उस प्रकार का प्रॉडक्ट भी अगर हम उप्लब्ब करवा सके हैं जिसको पैकेशिंग के साथ जोड़ करके अच्छे तरीके से आप प्रस्तुत कर देंगे तो यहां पुरी देश के अंदर च्छाने में इसको देव नहीं लगेगी बहुत देव लगेगी नहीं और मुझे पुरा विस्वास है कि हम सब इस कारिक्तरम को आगे बढ़ाने में सफल होंगे मैं एक बार फिर से SLBC को यह लगबक 31,000 कुरूरते के रिण बित्रण के लिए फिर्दे से धन्यवाद देता हूँ जिन धाई लाग फुर्द्यमियों को आज रिण बित्रण होने जा रहा है उन सब को बढ़ाई देता हूँ उनके प्रते में अपनी सुब्तामना ही देता हूँ बिभाग को इन अभीनों कारिक्रमों को तरिक्ति से आगे बढ़ाने के लिए भी हैं जैसे धन्यवाद देते हुए प्रदेश के सभी एमेसमी के जितने भी हमारे उत्यमी हैं उन सब से मैं आउवान करूंगा वैस्टेशन की प्रकरिया को समयबत तरीके से आगे बढ़ाए जिला उत्यों केंद्र तेजी के साथ इस कारिक्तरम का अधिक से दिक परचार परसार करें और सब को रेजिट्टर अधर पर मैं एक बार फिर से आप सब की प्रतिफ़नी सुब कामने देता हूं नहीं राग चैनल